गाइज आप एक नया स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हो पच्चीस हजार के बजट में, मगर बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सबसे बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा है, तो यही दिक्कत आपकी हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। मैं बताऊंगा अपने पांच बेस्ट पिक, साथ ही मैं इनको रैंक भी कर दूंगा ताकि आपके लिए थोड़ी आसानी हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। फिफ्थ पोजीशन पे है सबसे स्लिमेस्ट और लाइटेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन और यह है मोटोरोला की तरफ से एस थर्टी। तो अगर आप एक एलिगेंट दिखने वाला स्मार्टफोन देख रहे हैं तो इस स्मार्टफोन को आप कंसिडर कर सकते हैं। इस फोन में आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है और ये वन फोर्टी फोर हर्ट्ज के काफी अच्छे रिफ्रेश रेट के साथ आता है। साथ ही इसमें आपको अच्छा परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको स्नैपड्रैगन seven seventy eight G plus processor देखने को मिलेगा। इसका ऑन टू बेंचमार्क स्कोर है फाइव लाख फोर्टी वन थाउजेंड। तो इसमें आप कॉम्पिटेटिव लेवल की गेमिंग तो नहीं कर सकते हैं, मगर आप कभी कभार गेमिंग करते हैं तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। बात करें कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा थर्टी टू मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इन दोनों से आप फोर के वीडियो ले पाएंगे थर्टी एफ पी एस पे। फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी थर्टी थ्री वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ और ये लेती है फिफ्टी थ्री मिनट इस फोन को ट्वेंटी टू हंड्रेड परसेंट चार्ज करने में। मोटोरोला है तो आपको स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। इसके साथ ही आपको I P fifty to की वाटर और डस्ट रेजिस्टेंट की रेटिंग भी देखने को मिल जाती है। और बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप करंटली ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में खरीद पाएंगे और जनरली ये स्मार्टफोन हमें बाईस से तेईस हजार रुपए में देखने को मिल जाता है। करंटली इसका प्राइस थोड़ा बढ़ा हुआ है। अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के चौथे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ और ये फोन है सैमसंग की तरफ से एम फिफ्टी थ्री। इस स्मार्टफोन में आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंच का सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ, मगर यहाँ पे आपको अडेप्टिव रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिलेगा। या तो आपको इसको सिक्सटी हर्ट्ज पे सेट करना पड़ेगा या फिर वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे। और ये डिस्प्ले काफी शार्प है, काफी पंची और डीप ब्लैक्स भी हमें काफी अच्छे देखने को मिलते हैं। मगर इसका एक और इशू है, वो है इसकी पीक ब्राइटनेस। इसको आप अगर आउटडोर कंडीशन में यूज करेंगे तो थोड़ी दिक्कत आपको आएगी। परफॉर्मेंस स्मार्टफोन का अच्छा नहीं है इसके प्राइस के हिसाब से। इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसका ऑन टू बेंचमार्क स्कोर है फोर लाख फोर्टी वन थाउजेंड। तो डे टू डे यूजेज में तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, मगर आप गेमिंग करेंगे तो वहां पे आपको थोड़ा इशू रहेगा। मगर स्मार्टफोन में आपको काफी अच्छा कैमरा देखने को मिल जाता है। इस फोन के रियर में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। वन जीरो एट मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा थर्टी टू मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। दोनों से आप फोर के वीडियो ले पाएंगे थर्टी एफ पी एस पे। तो अगर लाइटिंग कंडीशन अच्छी हो तो इस कैमरा से आपको काफी अच्छी डिटेल्स और कलर्स देखने को मिल जाएंगे। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है ट्वेंटी फाइव वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ और आपको पंद्रह सौ रुपए और खर्च करने पड़ेंगे क्योंकि इसके बॉक्स में आपको चार्जर देखने को नहीं मिलेगा। बारह फाइव जी बैंड देखने को मिल जाएंगे। साथ ही ये smartphone out of the box Android twelve पे देखने को मिलता है और इसमें आपको दो एस अपडेट्स देखने को मिलेंगे और इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर और थ्री पॉइंट फाइव जैक भी देखने को नहीं मिलेगा। और फाइनली बात करें प्राइस की तो ये भी उन स्मार्टफोन्स में है जिनका करंटली भी प्राइस बढ़ा हुआ है। इस स्मार्टफोन का अभी जो लिस्टेड प्राइस है वो है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, मगर ये स्मार्टफोन जनरली हमें पच्चीस हजार के अंदर देखने को मिल जाता है। तो आप नेक्स्ट सेल का इंतजार कर सकते हैं और आपको जल्दी ही खरीदना है तो आप ऑफलाइन ट्राई कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ। और अगर आप देख रहे हैं एक ऐसा स्मार्टफोन जिसमें आपको मिले एकदम जबरदस्त मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस तो ये स्मार्टफोन आपके लिए है। और हम यहाँ पे जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है पोको की तरफ से एक्स फाइव प्रो। इस फोन में आपको सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, यह आता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। और ये इकलौता स्मार्टफोन है इस लिस्ट का जिसमें आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने को मिलेगा और इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिल जाते हैं डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ। तो ओवरऑल जो आपका मीडिया एक्सपीरियंस है वो काफी अच्छा रहेगा। स्नैपड्रैगन 778G प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है फाइव लाख थर्टी वन थाउजेंड, तो परफॉर्मेंस डिसेंट है, उतना अच्छा भी नहीं है। इस फोन के रियर में आपको 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है। ये आता है सैमसंग के HM2 सेंसर के साथ। फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप, तो फोटोग्राफी आप डिसेंट कर पाएंगे। 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 46 मिनट इस फोन को फुल चार्ज करने में। मगर स्मार्टफोन की एक कमी भी है, ऑल्दो ये स्मार्टफोन अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था, मगर इसमें हमें out of the box Android 12 देखने को मिलता है। और साथ ही यहाँ पे पोको ने क्लियर कर दिया है वो इसमें सिर्फ दो मेजर ओएस अपडेट देगा। और बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप 23,000 में खरीद पाएंगे। और अगर आपको ये स्मार्टफोन खरीदना है या फिर इस लिस्ट का कोई और स्मार्टफोन भी परचेज करना है तो इन सभी का आपको बेस्ट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एक अच्छे डिस्प्ले वाले स्मार्टफोन से बढ़ते हैं एक अच्छे डिजाइन और फील वाले स्मार्टफोन पे, और ये फोन है रियलमी की तरफ से 10 Pro Plus। ये सबसे अफोर्डेबल स्मार्टफोन है जो कि कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है। इस फोन में आपको 6.7 इंच का कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है और ये 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। और इसमें आपको बेजल्स काफी ज्यादा थिन देखने को मिलेंगे। मीडियाटेक डिमेंसिटी 1080 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है फाइव लाख फोर्टीन थाउजेंड, तो ये सबसे बेस्ट तो नहीं है, मगर रेगुलर यूजेज में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पर स्मार्टफोन का जो मेन हाईलाइट है वो है इस फोन का कैमरा। इस फोन के रियर में आपको 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है, या है सैमसंग के HM6 सेंसर के साथ। तो क्वालिटी आपको 9 Pro Plus जो सेट करके गया है वैसी ही देखने को मिलती है, बट डिफरेंस ये है यहाँ पे आपको OS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इस फोन के सुपर स्लिम चेसिस के अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी भी देखने को मिल जाती है। 67 वॉट की आपको फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलेगी, जो कि लेती है सिर्फ 17 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। ये smartphone out of the box Android 13 पे बेस्ड Realme UI 4.0 के साथ आता है, जिसमें आपको काफी ज्यादा ब्लोटवेयर्स देखने को मिलेंगे। और फाइनली बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप 25,000 में खरीद पाएंगे। और हमारी लिस्ट में नंबर 1 पोजीशन का जो स्मार्टफोन है वो आप में से काफी ज्यादा लोगों को सरप्राइज करेगा। पहले ये स्मार्टफोन 30,000 के प्राइस टैग पे हमें देखने को मिला था, वहां पे भी ये काफी किलर डील थी, और अब तो ये हमें 25,000 के प्राइस टैग पे देखने को मिल रहा है। तो इस स्मार्टफोन के साथ आप करंटली आंख बंद करके जा सकते हैं। और हम यहाँ पे जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है iQOO Neo 6। इस फोन में आपको 6.62 इंच का AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा। बात करें परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन का सबसे स्टेबल प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि है 870। ये BGMI में आपको कांस्टेंट 60 FPS देगा, मगर 90 FPS का भी सपोर्ट नहीं है। कैमरा डिसेंट है। इस फोन के रियर में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। 4700 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 12 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। मगर एक चीज यहाँ पे थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग है, iQOO के जो स्मार्टफोन होते हैं वो गेमिंग सेंट्रिक होते हैं, मगर यहाँ पे आपको 3.5 जैक देखने को नहीं मिलेगा। पर ये इतना बड़ा कोई इशू है नहीं, या तो आप कन्वर्टर यूज कर सकते हैं या फिर आप वायरलेस ईयरफोन्स भी यूज कर सकते हैं। और फाइनली बात करें प्राइस की तो स्मार्टफोन को आप 25,000 में खरीद पाएंगे। तो 25,000 के प्राइस टैग पे ये किलर डील है। ऑल्दो कुछ कमियां हैं, जैसे 3.5 जैक देखने को नहीं मिलेगा, लिमिटेड 5G बैंड से आपको यहाँ पे सिर्फ 4 5G बैंड देखने को मिलते हैं, मगर स्टिल ये काफी अच्छा पैकेज है। पर आप बताओ कि आपका फेवरेट स्मार्टफोन कौन सा है 25,000 के प्राइस टैग पे, मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में। इसके साथ ही वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपको जाना है best smartphone under 30,000 के बारे में तो वो वीडियो का लिंक आपको इधर देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।